नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। सीबीआई ने एक ऐसे शख्स के ऊपर छापा मारा है कि जिससे पूरे विपक्ष में हाहाकार मच गया है, क्योंकि ये एक बहुत ही वरिष्ठ आईएएस अधिकारी रह चुके हैं, लालू यादव के बड़े ही घनिष्ठ, बहुत ही करीबी और चिदम्बरम की चंडाल चौकड़ी का एक ऐसा अहम हिस्सा जिसके जरिए यूपीए के दौरान चिदम्बरम ने कई सारे खेल कर डाले। एक एक का हिसाब हो रहा है। और जब दिल्ली के सबसे पॉश इलाके ग्रेटर कैलाश पार्ट टू में सीबीआई के अधिकारी घुसे तो हंगामा मच गया। नाम है Ramesh Abhishek. इनके बारे में मैं आपको बताऊंगा और आप जब इनके कारनामे के बारे में आप सुनेंगे तो आप भी हैरान रह जाएंगे। लेकिन खबर क्या आई है उसको पहले सुनते हैं। Ramesh Abhishek, former secretary, Department of Promotion of Industry and Internal Trade, DPIIT, was raided by Central Bureau of Investigation CBI in a disproportionate asset case. The raids were conducted at Abhishek's multi-story residence at Greater Kailash Part 2. Abhishek had admitted to the Lokpal at having earned over rupees 2.7 crore as a professional consultancy fee in just 15 months since his retirement. The Enforcement Directorate 2 was conducting investigations against Abhishek. Retirement हो गया है अभी, और retirement के 15 महीने में इनकी कमाई 2.7 करोड़, 2 करोड़ 70 लाख रुपए। कहां से आ रहा है पैसा retirement के बाद भी? और ये बता रहे कि मैं कंसल्टेंसी के जरिए मैं कमा रहा हूं। ये पेटीएम के भी कंसल्टेंट हैं। पेटीएम जो जिसके ऊपर अभी आरबीआई, आरबीआई का हथौड़ा चला है, उसके भी कंसल्टेंट रहे हैं। तो भाई ऐसा क्या चीज की कंसल्टेंसी देते हैं? तो Ramesh Abhishek साहब की और भी गुत्थियां मैं खोलूंगा, लेकिन किस किस चीज के कंसल्टेंट ये पहले रहे हैं ये भी जानना जरूरी है।
जब ये बिहार में आईएएस अधिकारी थे, लालू यादव की सरकार थी, लालू यादव मुख्यमंत्री थे, तो ये इतने करीब थे। ये जितना भी पॉलिटिकल ड्रामा करना, बूथ लूटना, घोटाला करना, यहां खा जाओ, यहां सेटिंग कर दो, ये लालू यादव को पथभ्रष्ट करने वाले व्यक्ति है ये। आप ऐसे मैसे छोटे मोटे आदमी नहीं है। और घनिष्ठता इतनी कि जब लालू यादव के बच्चे दिल्ली में पढ़ने आए डीपीएस आर के पुरम में, मथुरा रोड में, तो लोकल गार्जियन भी होता है बच्चों का। लालू यादव तो बिहार में रहते थे, Ramesh Abhishek आगे दिल्ली, ये उनके लोकल गार्जियन थे। इतनी करीबी आईएएस अधिकारी हैं। समय बदला, सरकार बदली, लोग बदल गए, सत्ता का स्थानांतर हो गया। अब जब यूपीए की सरकार आई तो भ्रष्टाचार करने का पूरा जिम्मा जो है वो चिदम्बरम ने ले लिया था। कितने सारे केसेस चल रहे, जेल भी गया, बेल पे बाहर है, कितने सारे घोटाले में उनका नाम आ गया। तो चिदम्बरम अकेले नहीं करते थे, उसकी पूरी चंडाल चौकड़ी थी। उसको सेट कर देना, वो कंपनी अच्छा हो रहा है उसको एक्शन ले लेना, उसको डुबा देना, उससे पैसे ले लेना। तो ये भाई साहब Ramesh Abhishek उस चंडाल चौकड़ी का हिस्सा थे जिसको लेकर के बहुत सारे अन्याय इन्होंने किया। पाप का गरा अब भर गया है, तो अब एक्शन चालू है। कहां से इसकी शुरुआत हुई? A complaint to Lokpal and CVC had revealed misuse of official position by Abhishek as bureaucrat. It was revealed to Lokpal and Central Vigilance Commission that more than 16 entities were favored by Abhishek. In a clear case of quid pro quo, post his retirement, these companies now feature as his clients and contribute to his income of over rupees 2.7 crore in the financial year 2021 and 2022-23. मतलब आप ये समझिए, 15 महीने में कांड कर दिया भाई साहब ने। अब जो कंप्लेन है वो क्या कह रहा है कि जिस वक्त ये आईएएस थे तो जिन जिन कंपनियों को, और इस तरह की कंपनी 16 कंपनियों की पूरी लिस्ट तैयार है कि उनको फायदा पहुंचाया।
और फायदा तो पहुंचा दिया, और अब जब वो रिटायर हो गए तो वो उसके कंसल्टेंट बन गए और वहां से ही पैसा आ रहा है। फ्यूचर में इन्वेस्टमेंट, कितने अकलमंद लोग हैं, घोटाले करने का एक से एक तरीका इन लोगों ने ईजाद कर दिया है कि ऐसा है अभी हमसे काम करवा लो, retirement के बाद पैसे देना, ये हमारा तुम्हारे बीच कमिटमेंट रहेगा, फिर अपनी कंपनी में कंसल्टेंट बना लेना, फिर कौन क्या ढूंढता हुआ पहुंचेगा नहीं पहुंचेगा। लेकिन ये तो समय का पहिया है, उल्टा घूम गया है। क्या आगे बताया जा रहा है? This amount is 119 times higher than his monthly salary as a government servant. His total earning as a government servant was rupees 2.26 lakh at the time of his retirement. The revelation came into light after Abhishek mentioned his post-retirement income in his affidavit to Lokpal. Abhishek was also the controversial chief of the Forward Market Commission, who faced a slack from the Supreme Court in the NSEL spot exchange fiasco. ये NSEL का कांड एक अलग कहानी है, कल बनाऊंगा इसके ऊपर वीडियो। तो किस तरीके से दुनिया में हिंदुस्तान का नाम रोशन करने वाली कंपनी को इन लोगों ने, ये चिदम्बरम की चंडाल चौकड़ी ने सत्यानाश कर दिया। तो पाप का फल कौन भुगतेगा? ये भुगता जा रहा है। खुद ही बता रहे हैं, लोकपाल के सामने एफिडेविट दिया कि पिछले 15 महीनों में हमारी कमाई 2 करोड़ 70 लाख रुपए है। तो भाई कहां से लाए हो? तो वो डिटेल उन्होंने दिया। ये डिटेल ये तो व्हाइट में है जो इसने बताया है, क्या क्या छिपाया ये तो अभी मालूम ही नहीं है। इसलिए ये ग्रेटर कैलाश में 2 करोड़ में फ्लैट मिलता है या घर मिलता है, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग है, तो इसका मतलब है ये समझिए 100 करोड़ के नीचे तो वो प्रॉपर्टी नहीं है। आप इस चीज को समझ लें, ग्रेटर कैलाश पार्ट 2 के अंदर अगर पूरी की पूरी बिल्डिंग है, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग इसके पास है, तो ये 100 करोड़ के नीचे की प्रॉपर्टी नहीं है। और जब आप रिटायर कर रहे थे तो आपको कुल जो सैलरी मिल रही थी 2,26,000 रुपए। भाई कहां से लाते हो पैसा, कहां से लगाया आपने दिमाग? तो जो लोग लालू यादव के नजदीक की होंगे, चिदम्बरम के चौकड़ी का हिस्सा होंगे, तो दिमाग तो उनके पास होगा ही। लेकिन सिर्फ ये खुद नहीं, अपनी बेटी से भी माल कमाने का इसने पूरी व्यवस्था कर रखी थी, क्योंकि कंप्लेनेंट ने और भी बताया, according to the complainant, in the garb of promoting ease of doing business as a key member of government panel on Make in India, Abhishek got his daughter Vinisha Agarwal appointed as consultant to several firms and charged heavy fee. He misused his position to influence the then SEBI chairman UK Sinha and his daughter appointed in the SEBI by creating a special vacancy, it was alleged. खुद तो कंसल्टेंट बन ही रहा है, कई सारे फर्म में अपनी बेटी को भी कंसल्टेंट बना दिया और हैवी चार्ज, हिसाब लगाया होगा कि तुमने वादा किया था भाई 20 करोड़ रुपया लेंगे, तो एक काम करो धीरे धीरे करके देना, मेरी बेटी को कंसल्टेंट बना लो, शी इज आल्सो कंसल्टेंट। ये एलेज किया है, कंप्लेनेंट ने बताया है, एक्शन हुआ है। अब ये एक्शन अपने आप में बता रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी ये अपने ही अधिकारियों को नहीं छोड़ने वाले। ये मेक इन इंडिया, ये जो सेक्रेटरी बना हुआ था, ये कहां था? ये मोदी सरकार में। ऐसे नहीं कह रहा हूं मैं कि चिदम्बरम की चंडाल चौकड़ी, उस समय बीजेपी की सरकार नई नई आई थी 2014 में, उसी वक्त अगर ये लोगों ने चिदम्बरम के चाल को पकड़ लिया होता तो इस तरह के कई सारे अधिकारी उसी समय बाहर का रास्ता दिखा दिए होते। क्योंकि जैसे ही चिदम्बरम को यह समझ में आया चुनाव के समय कि सरकार नहीं आने वाली है, फाइनेंस मिनिस्टर और अलग-अलग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में करीब 100 लोगों की पोस्टिंग ट्रांसफर इसने स्वयं की और वो कंटिन्यू रहे। उसी चक्कर में ये बताइए, make in India, startup India, सब जगह कोई कोई कृष्णन है तो कोई अभिषेक है, इस तरह के लोग सब। और इन लोगों ने क्या किया? इन लोगों ने प्रधानमंत्री मोदी के इन योजनाओं को कैसे फेल किया जाए, ये कांग्रेसी और चिदम्बरम और लालू इस तरह के लोगों के साथ उठना बैठना कैसे फेल कराया जाए, ये काम पहले टर्म में किया इन लोगों ने। और बीच में तो खबर ये भी आ गई थी, इतने शातिर आईएएस लॉबी का ऐसा खेल, ऐसा कुचक्र कि जो आदमी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का सत्यानाश करने वाला था, इसका नाम चल रहा था कि भाई सेबी का ये चीफ बनेगा, सेबी का चीफ बनेगा।
वो तो सरकार चिदम्बरम और उसके गैंग के सारे डिजाइन को पहले ही भांप ली, बाहर का रास्ता दिखा दिया। लेकिन बाहर जाने के बाद भी आदत नहीं जाती है। वो कहते हैं कि चोर चोरी से जाएगा, हेरा फेरी से नहीं जाएगा। तो बाहर निकलने के बाद भी उसने हेरा फेरी की और सीबीआई का छापा लग गया। अभी तो और खेल होना बाकी है। जीवन का ये सार है, पाप करोगे तो इसी जीवन में तुम्हें दंड भी मिलेगा। आप देखते रहिए capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।